Onida की CRT TV में इस टाइप के अगर चिप आईसी लगे हैं तो वहाँ पे अक्सर ये फॉल्ट देखने को मिलते हैं कि उसके पिन जो है ड्राई सोल्ड हो जाते हैं या तो आईसी फॉल्ट हो जाती है। तो इस कंडीशन में एक ऑप्शन जो कि मैंने कई बार ऐसे सेटों में किया है, जो कि कई सालों से आज तक जो उसके ना ड्राई सोल्ड और ना ही उसके चिप फॉल्ट हुए हैं। तो इस टाइप से एक हीटसिंक जो है उसके ऊपर आप लगा सकते हैं और उसे हीटसिंक को जो है कैसे लगाना है तो उसको हम इस वीडियो में बताएंगे। तो यहाँ पे देख लीजिए इस कंडीशन में, यानी ये टीवी ओके पोजीशन है, क्योंकि इस समय जो है हमने इसका चिप आईसी लगाया है और प्रोटेक्शन के रूप में हम जो है यहाँ पे एक हीटसिंक दे देते हैं ऊपर से, जो कि कुछ इस तरीके से। उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ से एक टिन वायर सोल्ड कर देना है जो कि इस तरीके से रहेगा। और ये हीटसिंक जो है आपको उस साइज़ से लेना है जिस साइज़ से जो है ये चिप आईसी है ऊपर, इतना ही साइज़ रहे उसका। उसके बाद जो है फेविक्विक लेके और यहाँ पे जो है लगा देना है। और लगाने से पहले आपको एक काम करना है, यहाँ पे इस फाइल से इसके हीटसिंक को जो है थोड़ा सा वहाँ पे घिस लेना है और घिस के आप वहाँ पे जब कुछ ऐसा कंडीशन हो कि हाथ से लगे कि चिकनापन ख़त्म हो, हो गया, तो उसके बाद आपको उस हीटसिंक पे उस फेविक्विक को लगा के और एक बूंद आईसी पे लगा के तुरंत आपको वहाँ पे लगा देना है। और ये जो टिन वायर है इस तरीके से यहाँ से सोल्ड हो जाएगा। ऐसे और भी सेटों में जो छोटे-छोटे टिप्स हैं वो आपको मैं देता रहूँगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो thank you दोस्तों, और देखते रहिए।